मेरे पास है न्यू लॉन्चिंग दो प्यारा सा स्मार्टफोन, एक जो फोन है Nothing Phone 2, दूसरा जो फोन है OnePlus Nord 3। दोनों फोन लेकर बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज है। आज इस वीडियो में दोनों फोन के बीच डिटेल कंपेयर करके आपका कंफ्यूजन को क्लियर कर दूंगा। चलिए दोस्तों कंपैरिजन शुरुआत करता हूँ दोनों फोन की डिस्प्ले से। यहाँ पर बड़ा डिस्प्ले के साथ आ रहा है OnePlus 6.74 इंच 1.5 के रेजुलेशन के साथ एक फ्यूल एमोलेड पैनल है इसमें इसमें सेंटर पंच होल है और डिस्प्ले का बेजल नीचे जो चेन नथिंग से भी छोटा रखा है। ऐसे भी नथिंग का डिस्प्ले का जो साइज है 6.7 इंच LTPO OLED panel के साथ आता है। इसमें भी सेंटर पंच होल है। दोनों फोन में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, लेकिन नथिंग फोन में एडेप्टिव रिफ्रेश रेट मिलता है। ये 1 हर्ट्ज लेकर 120 हर्ट्ज तक काम करता है। OnePlus में 1400 निट्स का पीक ब्राइटनेस है, नथिंग में 1600 निट्स का पीक ब्राइटनेस है। दोनों फोन को आप डायरेक्ट सनलाइट में आराम से यूज कर सकते हो। दोनों फोन में आप यूट्यूब पर 4K में HDR content देख सकते हो, लेकिन दोस्तों मूवी देखने का जो मजा है वो OnePlus में आएगा, क्योंकि इसका डिस्प्ले का साइज बड़ा है, बेजल भी छोटा है और इसमें जो कलर एक्यूरेसी है वो नथिंग से बेहतरीन दिखाई दे रहा है। नो डाउट यहाँ पर डिस्प्ले में विनर है OnePlus, लेकिन डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की तरफ देखा जाए विनर जो है नथिंग। दोस्तों इसका जो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही सॉलिड है, लेकिन ये फोन थोड़ा सा भारी है, 204 ग्राम का आता है, क्योंकि इसका जो फ्रेम है वो मेटल का बना हुआ है। इसकी फ्रंट साइड में और बैक साइड में ग्लास है। इसमें ट्रांसपेरेंट बैक मिलता है, पीछे ग्लिप लाइट है, जब जलता है देखने में काफी प्यारा सा लगता है। और इसमें एक रिकॉर्डिंग इंडिकेटर है। कैमरा का बाम स्लाइडली बाहर हुआ है। ऐसे भी OnePlus का डिजाइन इतना बुरा नहीं है। इसका जो फ्रेम है पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, 195 ग्राम का आता है। फोन हाथों में कंफर्टेबल फील देता है। इसका कैमरा का बाम स्लाइडली बाहर हुआ है, पीछे एक फ्लैश है और एक कलर सेंसर है। दोनों फोन का बैक पैनल पीछे से कर्व्ड है। दोनों फोन को आप इजीली हाथों में पकड़ सकते हो। ऐसे भी दोनों फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है जो हर बार एक्यूरेट और फास्ट काम करता है। नेटवर्क के मामले में मुझे नथिंग फोन थोड़ा सा बेहतरीन लगा है, क्योंकि इसमें 19 बैंड्स 5G है, OnePlus में सिर्फ 8 बैंड्स 5G है। दोनों फोन में 4G plus continue मिलता है। दोनों फोन में आप दो फिजिकल 5G SIM card को एक साथ में यूज कर पाओगे। SD card का सपोर्ट नहीं मिलता है दोनों फोन में। दोनों फोन में डुअल माइक है। ऐसे भी OnePlus में कुछ चीज आपको अच्छा मिल जाता है, जैसे कि इसमें अलर्ट स्लाइडर है, आप फोन को इजीली साइलेंट कर सकते हो। इसमें IR blaster मिलता है, इस फोन को एज ए आप रिमोट की तरह यूज कर सकते हो। दोनों फोन में NFC है और दोनों फोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर है। साउंड क्वालिटी के मामले में मुझे Nothing Phone 2 सबसे अच्छा लगा है, क्योंकि फुल वॉल्यूम में इसका बैक पैनल वाइब्रेट नहीं करता है, OnePlus थोड़ा सा वाइब्रेट करता है। बात रही कैमरे के बारे में, तो दोनों फोन का जो प्राइमरी सेंसर है 50 मेगापिक्सल सोनी का सेंसर है। नथिंग में 50 मेगापिक्सल है जो अल्ट्रा वाइड के लिए, OnePlus में 8 मेगापिक्सल है अल्ट्रा वाइड के लिए और इसमें 2 मेगापिक्सल मिलता है। दोनों फोन में वॉइस है। दोनों फोन बहुत ही अच्छा फोटो क्लिक कर लेता है, लेकिन दोस्तों कलर कॉन्ट्रास्ट और डिटेलिंग की तरफ देखा जाए यहाँ पर नथिंग मुझे सबसे अच्छा लगा है। नथिंग कलर को एक्यूरेट रखता है दोस्तों, OnePlus थोड़ा सा बूस्ट कर देता है, जैसे कि कुछ स्काई की कलर के फोटो की तरफ देखकर आप अंदाजा लगा सकते हो कौन सा फोन कलर को ज्यादा बूस्ट करता है। लाइटिंग पोजीशन को दोनों फोन ठीक ठाक तरीके से मैनेज कर लेता है, OnePlus थोड़ा सा डार्क फोटो क्लिक करता है। स्किन टोन की बात किया जाए तो नथिंग का स्किन टोन मुझे सबसे अच्छा लगा, इसमें डिटेलिंग ज्यादा दिखाई दे रहा है। वन प्लस स्किन को हल्का सा सॉफ्ट कर देता है। बाकी Nothing Phone 2 में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी है, OnePlus Nord 3 में 16 मेगापिक्सल सेल्फी है। यहाँ पर सेल्फी कैमरा में भी डिफरेंस मिलेगा। ज्यादा डिटेलिंग में फोटो कैप्चर करता है नथिंग फोन, यहाँ पर स्किन टोन को भी अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। दोनों फोन डायनामिक रेंज को ठीक ठाक तरीके से मैनेज कर लेता है। पोर्ट्रेट शॉट की तरफ देखा जाए बैकग्राउंड को भी अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है। इस डिटेक्शन को भी दोनों फोन ठीक ठाक तरीके से मैनेज कर लेता है। बाकी दोनों फोन की बैक कैमरा से आप 4K में 60 FPS में वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे।
यह है दोनों फ़ोन का वीडियो सैंपल, तो आप यहाँ पर देख सकते हो स्काई का कलर को वन प्लस जो है थोड़ा सा ज़्यादा ब्राइट कर दिया है। ऐसे भी ऑटो फोकस की बात किया जाए तो यहाँ पर नथिंग फ़ोन बहुत ही फास्ट है और वन प्लस भी फास्ट है भाई, किसी से कम नहीं है। कलर कंट्रास्ट देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हो कौन सा फ़ोन अच्छा वीडियो रिकॉर्ड करता है।
नथिंग फोन की सेल्फी कैमरा से आप फुल एचडी में 60 FPS में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे और वन प्लस की सेल्फी कैमरा से आप फुल एचडी में 30 FPS में वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे।
सेल्फी कैमरा वीडियो सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो, वन प्लस थोड़ा सा सेकी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है, लेकिन डायनामिक रेंज को अच्छे तरीके से फ़ोन मैनेज कर रहा है। बाकी दोस्तों दोनों फ़ोन लाइटिंग पोजीशन को भी ठीक ठाक तरीके से मैनेज कर लेता है। स्किन टोन आप यहाँ पर देख सकते हो थोड़ा सा फ़र्क यहाँ पर दिखाई देगा।
अगर आप मोबाइल से फोटोग्राफी करते हो तो Nothing Phone 2 का जो कैमरा है आपको जरूर पसंद आएगा और वन प्लस से बेटर क्वालिटी के साथ भी आ रहा है। बाकी दोस्तों दोनों फोन की परफॉर्मेंस के बारे में बात किया जाए, Nothing Phone 2 आता है eight plus gen one chipset के साथ, 4 नैनोमीटर पर बना हुआ है। मेरे टेस्टिंग में अंतुतु स्कोर 10 लाख प्लस आया है। OnePlus Nord 3 में डायमेंसिटी 9000 चिपसेट है, ये भी फ्लैगशिप चिपसेट है, 4 नैनोमीटर पर बना हुआ है। मेरे टेस्टिंग में अंतुतु स्कोर 9,35,000 प्लस आया है। दोनों फोन नॉर्मल यूजर के लिए मस्त है दोस्तों, कभी भी हैंग नहीं करता है। जितना मर्जी हैवी यूज करो कुछ भी इशू नहीं आएगा, बाद में जाकर दोनों प्रोसेसर स्लो भी नहीं होगा। लेकिन दोस्तों गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में बात किया जाए तो दोनों फोन में अब VGA में जैसा गेम 60 FPS में खेल पाओगे, जायरो वगैरह मस्त मिलता है। दोनों फोन में हीटिंग का इशू भी नहीं मिलता है। लेकिन दोस्तों नथिंग गेमिंग के लिए थोड़ा सा ज्यादा ऑप्टिमाइज है, इसमें FPS कंटिन्यू 60 रहता है। वन प्लस में कभी-कभी FPS थोड़ा सा ड्रॉप कर जाता है। बाकी वन प्लस में LPDDR5X का रैम है, नथिंग फोन में LPDDR5 का रैम है। दोनों फोन में रैम मैनेजमेंट लगभग सेम मिल जाता है। तो स्लाइडली परफॉर्मेंस में बेटर फोन है Nothing Phone 2। ऐसे भी बारिश का टाइम है और दोनों फोन में IP54 का रेटिंग मिलता है। सॉफ्टवेयर के बारे में बात किया जाए तो दोनों फोन हाल फिलहाल में एंड्रॉइड 13 में रन हो रहा है। दोनों फोन में 3 साल का एंड्रॉइड अपडेट और 4 साल का सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलेगा। नथिंग फोन में नथिंग OS 2 है, वन प्लस में ऑक्सीजन OS 13 है। सच कहूँ दोस्तों नथिंग OS 2 जो है वन प्लस की ऑक्सीजन OS से कई गुना स्टेबल भी है, बग्स फ्री है, इसमें अच्छा अच्छा कस्टमाइजेशन भी मिल जाता है। जैसे वन प्लस में फ्लोटिंग विंडोज मिलता है, इसमें भी मिलेगा। ऐप लॉक भी कर सकते हो, ऐप को क्लोन भी कर सकते हो, ऐप को हाइड भी कर सकते हो। और नथिंग सॉफ्टवेयर अपडेट के मामले में कितना ज्यादा फास्ट है वो आप सभी लोगों को तो पता भी है। लेकिन Battery में मैं वन प्लस को चूज करूंगा क्योंकि इसमें फाइव थाउजेंड एम एच की Battery है।
इनबॉक्स आता है 80 वाट का एडेप्टर के साथ। नथिंग में 4700 mAh की Battery है, लेकिन इनबॉक्स चार्जर के साथ नहीं आता है। ये फोन 45 वाट का पीडी चार्जर को सपोर्ट करता है, 15 वाट का वायरलेस चार्जिंग है और 5 वाट का रिवर्स चार्जिंग का फीचर्स भी है। देखो भाई, Battery फीचर्स के मामले में Nothing Phone 2 जो है बेस्ट है, लेकिन Battery बैकअप के मामले में OnePlus बेस्ट है। दोनों फोन की प्राइस के बारे में बात किया जाए तो नथिंग का बेस्ट वेरिएंट आपको 45,000 रुपीज में मिलेगा, OnePlus Nord 3 का बेस्ट वेरिएंट सिर्फ 34,000 रुपीज में मिलता है। कंक्लूजन की बात करते हैं दोस्तों, दोनों फोन की प्राइस में बहुत ज्यादा अंतर है। अगर आप बजट को बढ़ा सकते हो, ऑब्वियसली दोस्तों फ्लैगशिप लेवल का एक्सपीरियंस आपको Nothing Phone 2 में मिलेगा। इसका परफॉर्मेंस ऐसे अच्छा है, इसका कैमरा क्वालिटी अच्छा है, डिजाइन तो अच्छा है और इसमें ग्लिफ लाइट मिलता है। आपके एरिया में आपका एक अलग सी पहचान होगा। अगर आपका बजट टाइट है तो आप जरूर OnePlus की तरफ देख सकते हो। ये भी एक ऑलराउंडर फोन है, प्राइस के हिसाब से सब कुछ इसमें अच्छा मिलता है। डिपेंड करता है आपके बजट के ऊपर। भाई मेरा बजट बहुत ही कम है, मैं OnePlus की तरफ जाऊंगा। आप कौन सा फोन खरीदने के लिए सोच रहे हो कमेंट में बता दीजिए, क्योंकि दोनों फोन के अंदर क्या-क्या अंतर है सब कुछ मैंने आपको बता दिया। अभी आप अच्छी तरीके से डिसाइड कर सकते हो ये दोनों फोन से कौन सा फोन आपके नीड्स के हिसाब से बेस्ट है। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। अगर आपने अभी तक Nothing Phone 2 के साथ iQOO Neo 7 Pro का कंपेयर वीडियो नहीं देखा तो यहाँ पर आप क्लिक करके वीडियो को देख सकते हो।